जाहिन नमस्कार दोस्तों मैं विरार चोदिर इस प्राइट करता हूँ आपके अपने यटूब चैनल कमानड और केड में पर दोस्तों आज का ये वीडियो इस्पेसली एरफोर्स के बच्चों का जिनका रिजल्ट नहीं आया उनके बहुत सारी चीज़े सुनने में आरी और बहुत सारे बच्चे इसको लेकि डिमोटिवेट पर हो रहे हैं ये रिजल्ट कब जारी होगा और सबी को पता है कि जब तक ये पहला रिजल्ट जारी नहीं होगा तब तक नहीं भरती नहीं आएगी अब इसको लेगर एक नोटिस वायल हो रहा जो आपने भी देखा होग भी और रिजल्ट को लेकर भी इस नोटिस में काफी सारी जानकारी है जो कि वायल हो रही है इसकी क्या सचाहिए साथ ही जितने भी बच्चे जो अभी परजेंट टाइम में 12th कलास पास किये हैं और जिनका सब्जेट 800 या PCM यानी मैं तो कोई साभी हो जिनको एरफोर्स की रिजल्ट है वो जारी हो जाएगा और जो नई वेकेंस यह उसके बारे कि में अपडेटर साथ एक चीज़ और बता दो लाड़ लो जितने भी बच्चे अभी परजेंट टाइम में ऐसा सी सीजियल टाय टू की तयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए कि आप ओली बोर्ड की त रिजल्ट है यह बिल्कुल फ्री टैस्ट है जितने बच्चे शीजियल की तयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए अब मैं बता हूँ कि इसकी जो नई वेकेंसी है उसके बारे में भी उसकी लेटर में साथ में अपडेट है नोटिस के बारे मता दूँ कि वह नोटिस ऐसे दो सारे नोटिस वायरल हो रहे हैं इस समय एरफोर्स की तरफ से भी अब वो सही इंडियन एरफोर्स के है या नहीं है लेकिन मैं आपको बता दू यह जो रिजल्ट है जो दो साल से एटकाव आया है इसका 100% चांस है कि यह जून में आएगा ही आएगा 100% इसके चांस है आप मैं आपको बता दू लाड़ लो उसके बात कि ना सोचे क्योंकि अगर यह जून में आ गया तो जुलाई के माईने में आपकी नई वेकेंसी रहेगी और अक्टूबर तक उसके एक्जाम भी होंगे तो आपको तयारी करने का समय नहीं मिलेगा जो बच्छे अभी तयारी कर वो बेच भी अब एक तारिक से शुरू होने जा रहा तो जितने भी बच्छे एरफोर्स की तयारी करना चाते हैं या नेवी की एंडिये की वो एक तारिक से पहले पहले अकेडमी जोइन कर सकते हैं अकेडमी हमारी राजस्तान कुचामन सिटी के अंदर है उसके लिए रिजल्ट के बाद में नहीं वेकेंसी है उसके भी पूरे पूरे चांस है कि जुलाई अगस्त में ये वेकेंसी आएगी अक्टूबर तक इसके एक्जाम होने है तो जितने भी बच्छे अभी घर पे बेटे है रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं और आपको एक उसी और मिल आपको कि जून के महीने में एरपोर्स के रिजल्ट आने के पूरे पूरे चांस है ठीक है तो जितने भी बच्छे जो अभी परजेंट टाइम में 12 पास के है वो अभी से तयारी शुरू कर दीजिए अगर आपको नोखरी लेनी है क्योंकि अब जो वेकेंसी है कि उसमें ब भार प्लाट लोग